है गाइस वेल्कम बैक आज हम डिस्कस करेंगे टाइप आफ क्लाउड कंप्यूटिंग सर्वेसे या फिर आपको कोशन में यह भी हो सकता है कि क्लाउड कंप्यूटिंग सर्वेस तो उसमें आपके तीन आते हैं सास इस इस इंफ्रस्ट्ट्वेर अज सर्वेस और एक होता है पी डबल एस डाट इस प्लैटफर्म एज तीनों एक के करके डिसकस करेंगे लगलग सपरेट वीडियो बनाने वाला हो या चार-पाच मिनट क संजा है और आपको वेंडर लॉकें प्रबलम क्या होती है पूरा डिटील में संजा है कोशन इंप्टन है आपके घ्जाम पॉइंटर व्यूसरे एडवांटेज डिशध्वांटेज और ट्लाउड कंप्यूटिंग होता क्या है और उसके और वीडियो में डिसकस करें सबसे मतलब easy बात मैं easy way मैं आपको बताने वाला हूँ okay so guys out of all these three that is your type of cloud computing services हम sas discuss कर रहे हैं यह आप इसमें आपको सबसे कम control मिला होता है ठीक है सबसे कम control मतलब आपके पास कोई control नहीं है कि मेरेको operating system अगर मेरेको linux मिला हुआ है मैं उसको windows में convert कर लू वो सब हमार पास privileges नहीं होते हैं ठीक है हमार पास अगर कुछ runtime environment है तो हम कुछ भी change नहीं कर सकते हैं basically बस हमार पास इसमें क्या होगा हमार पास एक service है जो की hosted है on the internet that is on the cloud हम उसको simply बस access कर पा रहे है हमारा बस software service में इतना ही होता है तो वही लिखावा it is a way of delivering services and applications over the internet and maintenance of software hardware की हमें कोई चिंता करने की जुरुत नहीं है वो हमेशा जो हमारा vendor है वही provide करवाएगा so that's why guys it removes the cost of hardware and software maintenance वो हमको कुछ नहीं करना पड़ता है okay so we need not install the software in our machines also तो simply example अगर हम लें gmail हो सकता है जैसे कि हमारा gmail हम यूज करते है हमें बस website पर जाना है gmail.com पर अपना account बनाना है और उनके services जो है यूज कर रहे है मतलब हम mail दे पा रहे है नहीं दूसरे को मैं आपको mail कर पा रहा हूँ आप मेरे को mail कर पा रहे हो तो हम simply directly services यूज कर रह है या फिर कौन से machine पर है ना मतलब कौन सा windows या फिर का है उससे हमें कोई लिना देना नहीं है तो simply we are using the services normally so guys when we talk of the characteristics it makes the software available over the internet यह हम उपर पढ़ चुके है ठीक है simply और software जो है और जो मेरे hardware है सब कुछ maintain कौन करता है vendor maintain करता है जो आपका cloud service provider है okay they maintain that and cost effective है कैसे हम pay as per use model हमार अगर हम चार घंटे के लिए ले रहा है मतलब early basis पे तो हम our case आप से pay करेंगे okay so we will pay as per use and it will be available on demand जब भी हम उसको मतलब access करना चाहेंगे services को तो हम उन services को कभी भी access कर सकते है according to our need okay so they are available always जब भी हमारी demand है हम उसको use कर सकते है anywhere and anytime next is guys हम कभी भी अपने resources को scale up कर सकते है या फिर scale down कर सकते है ठीक है anytime according to our need और ये भी हम अपने जो तीनों हमारे होने वाले हम तीनों पढ़ेंगे services एक तो हम SAS पढ़ रहे हैं भी software as a service जो हम अगले पढ़ेंगे platform as a service और infrastructure as a service यह वाला point सब में हमारा applicable होगा कि हम कभी भी अपना मतलब need के according scale up कर सकते है resources को और कभी भ also works on shade model, shade model का मतलब क्या है यार जैसे कि for an example कोई आपकी application ऐसा पोस्टीक है वो server पर डली भी है अब उसका क्या है वह ही application मतलब customer 1 भी उसकर गा, customer 2 भी उसकर गा, 3 भी उसकर ठीक है मतलब हम उसको उस पर register बगेरा कर लेंगे तो उस ही कहाम एक instance लेकि उस पर काम करने वाले basically so एक ही application है जो की server पर पड़ी भी है और बहुत सारी लोगों उसको use कर रहे है that's why same application use हो रही है तो हम बोल रहे है कि shared model है, one software is used by multiple clients, okay then next is software are automatically upgraded हमें उसको tension नहीं लेनी है, software's अपने आप वो upgrade करेंगे जो हमारे vendors हैं तो उसकी हमें कोई tension लेनी नहीं, basically हमें किस चीज़ की tension बस हमें simply अपने उनकी services है उनको use करना है और जितना उनका पैसा बनता है according to hours या according to month उतना हमको pay करना जितना हम use करेंगे, benefits की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह efficient use of software licenses, इसका मतलब क्या है दोस्तों, अब for an example हमारे पास कोई software है, okay and उस software का cost बहुत ह जादा है, मतलब अगर आप normal person है, उसको खरीदने की ज़रत है, तो उसके लिए बहुत ज़दा हो जाएगा, suppose thousand में या फिर lakhs में, तो कोई normal बंदा तो क्यों ही खरीदेगा है, तो simply companies क्या करती है, वो हमारे को वह वाले services provide करवाती है, मतलब वो purchase कर लेंगे उसको, और वो services मतलब provide करेंगे, कि आप अगर service लेना चाहते हो, तो हमसे मतलब हमको इतना amount pay कर दो और आप उतने time के लिए service यूज़ कर सकते हो, उस तरीके से मारी चीज़े चलती है, तो हमारे efficient use of software licenses हो जाता है, प्लस platform independence है, मतलब क्या है इसका, अगर हमारे पास android है, या फिर Mac पी resources है guys, उनको हम shade format में use कर रहे है, मतलब जो resources है, उसको आप भी use कर पा रहे हो, मैं भी use कर पा रहा हूँ, ठीक है, तो वह ही आपका multi-inent solution हो गया, scale up, scale down कभी भी कर सकते हो, वह ही आपका benefit में भी आ गया, जो की characteristic थी, and accessible anytime, anywhere, and reduced time, why, we can use application directly from the browser, अब हमारा time इसलिए बच रहे ह वह सब चीज़ों का में जमीरा पालना ही नहीं है, तो वह सब चीज़े vendor अपने आप देखेगा, and it is also cost effective, that is pay as per use, जितने हम use करेंगे, उतना हम pay करेंगे, ठीक है, तो basically आपकी जो characteristics है, और जो benefits है, almost similar type कहीं है, ठीक है, बस आपको पता होना चीज़ें कि चीज़े work कैसे कर रही है, and example अगर मैं बात करता हो, तो आपका, जिसे कि आपने use कर रही होगा, कहीना कहीं, dropbox होगा, या फिर आपने gmail यूज किया होगा है, google drive पे आपने data को store करते हो, तो यह सब चीज़ें आपके simply software as service होगया, क्यों, हम simply अपना, मतलब, एक account बना रहा है, उनको use कर रहे है, simply हम जाएंगे, अगर dropbox.com पे हम simply उसको access कर पा रहे है, service को, Cisco, Webex भी आपका इसी तरह काम करता है, Salesforce होगया, Gmail, बहुत सारे examples है, मैंने तीन चर्ण यहाँ पे लिखके रखे होए, आप लोगों के लिए, office 365 is also an example of SAAS, that is, software as a service, so guys, in short हमको SAAS में, सबसे कम control मिलता है, as compared to PAS and IAS, next video जी निकी होने वाले है, PAS क्या होता है, infrastructure as a service क्या होता है, उसमें हम बताएंगे कि कैसे कैसे आपकी जो services को accessibility आपकी भढ़ती जाएगी, ठीकेस में आपका ज़्यादा control होगा, आपका ज़्यादा आपका control होगा, इसमें सब कुछ control कर पाऊगी, कि operating system हमें कॉन and so on, तो सब आगे discuss करेंगे, तो ये था हमारा SAAS, वीडियो चलिए तो प्लीज लाइक जरूर कीज़े दोस्तो, and चैनल पर ने तो प्लीज सब्सक्राइब कीज़ेगा, ऐसे ही बहुत सारी वीडियो में डाले वें, interview preparation, आपका, cryptography की best series आपको मिल जाएगी, and बहुत सारे educational वीडियो तो प्लीज शेयर कीज़े, जूनियर्स के साथ, में फ्रेंड्स के साथ, and thanks for watching, take care, goodbye, जै हिंद बंदे मातरम.